नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, विवाह सोलह संस्कारों में से एक है। शादीशुदा जिंदगी में पति और पत्नी को एक दूसरे के सुख दुख एक दूसरे के साथ शेयर करने चाहिए। ऐसा करने से दोनों के बीच में प्यार बढ़ता है तथा रिश्ता और भी ज्यादा मजबूत होता है। लेकिन जैसा कि प्राचीन काल से ही कहा गया है, महिलाओं को समझना बहुत ही मुश्किल काम है। इस ब्रह्मांड की एकमात्र रचना ऐसी है जिसे पूरी तरह से ना देवता समझ पाए हैं और ना ही कोई महाज्ञानी ऋषि। इनके मन में क्या चलता है इसका पता लगाना असंभव होता है। औरतों के मन की बात केवल औरत ही जान सकती है। एक औरत अपने चरित्र के सामर्थ्य से घर को स्वर्ग बना सकती है, तो वहीं दूसरी ओर वो उसे नर्क भी बना सकती है। धर्म ग्रंथों में महिलाओं को पूजनीय माना गया है, उन्हें मां लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है, इसलिए महिलाओं का सम्मान करना अति आवश्यक है। आचार्य चाणक्य के अनुसार जिस घर में स्त्रियों का अपमान होता है, ऐसे घर से लक्ष्मी चली जाती है। जिस घर में महिलाओं के साथ अत्याचार किया जाता है, यानी मारपीट की जाती हो, ऐसे घर में सदैव दरिद्रता वास करती है। इसलिए पुरुषों का यह कर्तव्य है कि वह महिलाओं को उचित सम्मान दें। दोस्तों, जैसा कि हम सभी को पता है कि महिलाओं को युधिष्ठिर द्वारा श्राप मिला था कि वो अपने पेट में कोई भी बात छुपा कर नहीं रख सकती है। कभी ना कभी वो ये राज किसी ना किसी को बता देती हैं और बाद में पछताती हैं। लेकिन कुछ बातें ऐसी हैं जो आज की महिलाएं अपने पति से छुपाती हैं और वो उसे इन बातों की भनक भी लगने नहीं देती हैं, क्योंकि उसे यह लगता है कि अगर इन बातों का पता उसके पति को लग गया तो ये उन दोनों के बीच में दूरी निर्माण कर सकता है और उनके वैवाहिक जीवन को भी बर्बाद कर सकता है। दोस्तों, सबसे पहले हम बताएंगे चाणक्य की बताई हुई ऐसी बात के बारे में जो मनुष्य को सदा ही गुप्त रखनी चाहिए, और उसके बाद में बताएंगे महिलाओं की ऐसी पांच गुप्त बातों के बारे में जो वह पति से भी छिपाकर रखती है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर करिएगा। चाणक्य के अनुसार किसी भी स्त्री और पुरुष को अपनी कमजोरी कभी किसी के सामने जाहिर नहीं करनी चाहिए, नहीं तो भविष्य में इसके भयंकर परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं। अगर दूसरों को आपकी कमजोरी का पता चल गया तो वह व्यक्ति आपका अपनी मर्जी से इस्तेमाल कर सकता है। इसलिए चाहे जो हो जाए, अपनी कमजोरी कभी किसी को मत बताना। अब जानते हैं महिलाओं के वो पांच राज जो वह अपने पति से गुप्त रखती हैं। नंबर एक, पुराना प्रेम। दोस्तों, शादी से पहले हर स्त्री के जीवन में कोई ना कोई पुरुष अवश्य आता है, परंतु यह एक स्त्री का कर्तव्य होता है कि वह उसके साथ शारीरिक संबंध ना बनाए, नहीं तो वो पुरुष उसका फायदा भी उठा सकता है। महिला अपने प्रेम के बारे में अपने पति को कभी नहीं बताती, क्योंकि उसे डर रहता है कि इस बात का पता चलने पर उसके पति का उसके प्रति प्रेम और सम्मान कम हो सकता है।
एक चरित्रवान स्त्री के लिए सम्मान से बढ़कर कुछ भी नहीं होता। इसी कारण वह अपने भूतकाल को भुलाकर आगे बढ़कर नई जिंदगी शुरू करने की कोशिश करती है। लेकिन जो भी स्त्री विवाह के पश्चात भी अपने पुराने प्यार के साथ जुड़ी रहती है, वह स्वयं के और पति के दोनों के जीवन को बर्बाद कर रही होती है। नंबर दो, मन की इच्छा। दोस्तों, शादी के बाद पति पत्नी के बीच में किसी ना किसी बात को लेकर सहमति नहीं बनती और ऐसे समय में दोनों में से किसी एक को पीछे हटना पड़ता है। ऐसे में महिलाएं पीछे हटकर पति की बात मान लेती हैं, चाहे वह उस फैसले के लिए दिल से तैयार हो या ना हो, अपने मन की इच्छा पति के सामने प्रकट नहीं करती। परंतु पति का भी यह कर्तव्य होता है कि वह पत्नी के मन की इच्छा को समझें और उसे महत्व दें। ऐसा करने से दोनों का रिश्ता और भी ज्यादा मजबूत हो जाता है। बार बार पत्नी का दमन करने से वह पति से दुखी रहने लगती है और इसके परिणाम स्वरूप किसी तीसरे व्यक्ति का जीवन में प्रवेश हो सकता है। नंबर तीन, बीमारी। दोस्तों, ज्यादातर महिलाएं अपने शरीर की कोई पीड़ा या बीमारी पति से छुपाती हैं। ऐसा करने के पीछे उनके पास खास वजह भी होती है। वह नहीं चाहती कि छोटी छोटी बातों को लेकर उनके पति को परेशान किया जाए, लेकिन पति की भी यह जिम्मेदारी होती है कि वह अपनी पत्नी का ख्याल रखें, काम का तनाव अपनी पत्नी पर ना निकाले, नहीं तो यह दोनों के रिश्ते को खराब कर सकता है। नंबर चार, पैसे। दोस्तों, सभी जानते हैं महिलाएं पैसे को लेकर काफी समझदार होती हैं। अक्सर महिलाएं पति से छुपाकर कुछ पैसे अपने पास रख लेती हैं ताकि वह घर की जरूरत की छोटी-छोटी चीजें खरीद सकें। महिलाओं को घर सजाना अच्छा लगता है, इसी कारण वो इन पैसों का इस्तेमाल घर को सजाने वाली चीजें खरीदने में करती है। साथ ही उनकी यह समझ होती है कि भविष्य में पैसों की जरूरत पड़ सकती है और समय आने पर वह ये पैसे पति को देकर उसकी मदद भी करती है। नंबर पांच, सहेलियों को राज बताती है। अक्सर महिलाएं अपनी सहेलियों के साथ कई राज शेयर करती हैं जो उन्हें नहीं करने चाहिए। चाणक्य के अनुसार महिलाओं को अपने पति की आर्थिक स्थिति के बारे में कभी किसी को नहीं बताना चाहिए, नहीं तो बेवजह लोग उनसे उधार मांग सकते हैं अथवा आर्थिक संकट के समय उसकी कोई मदद भी नहीं करेगा। महिलाएं पति से जुड़े कई राज अपनी सहेलियों को बताती हैं, लेकिन ये बात वो अपने पति से छुपाती हैं। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।